फिर भी भाजपा ने बिहार में डायरेक्ट अपना सरकार क्यों नहीं बनाया, जानते हैं आप?
जी बताइए।
कहा कि जब भी बिहार के बर्बादी की बात आएगी ना तो तेजस्वी पे, लालू पे और नीतीश पे तीर उठेगा, bjp पे नहीं उठेगा। और bjp भी, bjp के नेता भी बिहार का विकास नहीं करना चाहते। ये बात सत्य है और ये अटल सत्य है। और
अभी तो आप चुनाव लड़ने मैदान में उतरे हैं तभी आपका यह हाल कर दिया है। आप कल को जीत कर आ गए, सिस्टम बदलने की कोशिश की, और जो आप दावा कर रहे हैं कि इतना भ्रष्टाचार है, ये अगर हटाने की कोशिश की तो जिसे ये भ्रष्टाचार का पैसा मिल रहा है वो आपको छोड़ देंगे?
आप हमको डरा रहे हैं कि हमको बचाने का प्रयास कर रहे हैं।
मैं मैं सवाल पूछ रहा हूं क्योंकि जनता ये पूछेगी कि इतने मजबूत लोगों से जब आप लड़ेंगे।
आप हम हमको डराइए मत, इसलिए मत डराइए कि आज बिहार में एक क्रांति की जरूरत है।
नहीं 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 मनीष जी, नहीं नहीं मनीष जी, मेरा मैं नहीं नहीं मनीष जी, मेरा मेरा सवाल तो सुनिए, मेरा सवाल तो सुनिए।
आप अपने चेयर चेयर पे किसी नेता को बैठा के पूछिए कि बिहार में गरीबों का इलाज क्यों नहीं हो रहा है। फिर नहीं, ठीक है, हाँ
मैं ये मैं ये कह रहा हूं, आपने इतनी हिम्मत दिखाई अकेले बिना कार्यकर्ताओं के, बिना इतनी कोई बड़ी फंडिंग के आप चुनाव लड़ रहे हैं। प्लान आपके दिमाग में होगा ना कि जब मैं भ्रष्टाचार पर ऐसे वार करूंगा तो जो मेरे ऊपर पलटवार होगा उसका प्लान क्या है, वो बता दीजिए। ये पूछ रहा हूं।
देखिए, अगर ऐसा सोचे होते भगत सिंह तो देश कभी आजाद नहीं होता, सुभाष चंद्र बोस सोचे होते तो देश आजाद नहीं होता, गांधी जी सोचे होते तो देश आजाद नहीं होता। आप छोड़ दीजिए, यहां से मुझे हटाइए और बिहार का किसी भी सांसद को यहां पे इस कुर्सी पे बैठाइए और लाइव कीजिए, और लाइव में जो दर्शक comment करे उस comment का सवाल पूछ लीजिए किसी नेता से, हालत खराब हो जाएगा इन लोगों को जवाब देने में। हम लड़ेंगे, चाहे कुछ भी हो हम लड़ेंगे। और मुझे इस बार बिहार के लिए लड़ना है, बिहार के स्वाभिमान के लिए लड़ना है, बिहार के गरीबों के लिए लड़ना है, और मुझे जीतना भी है बिहार के लिए, बिहार के स्वाभिमान के लिए और बिहार के गरीबों के लिए। अगर मैं हारा तो हमारा बिहार हार जाएगा, बिहार का गरीब हार जाएगा, बिहार का बेरोजगार युवा हार जाएगा। अगर वो असली बिहार के बेटे हैं तो बिहार का विकास कर दे, manish kashyap जैसे लोगों की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर आप बिहार का विकास नहीं कर रहे हैं और बिहार के ही हैं तो कहीं नहीं तो कहीं आप बिहार के नहीं हैं। तो इंटरव्यू में कहता है I am proud Bihari, बहुत बढ़िया, हम बिहार के, हम नाम रोशन किए। आज जैसे दूसरा I S I P S के कुर्सी पर बैठ जाता है तो कहता है कि I am not from Bihar, I am from Delhi, I am from Haryana, I am from Rajasthan. I S I P S लोग जो है अपने आप को बिहारी नहीं बोलते हैं।
आप एक लाख रोजगार की बात करते हैं, क्या प्लान है manish kashyap के पास?
मैं सी आर पाटिल जी से सीखा हूं, नाम सुना है सी आर पाटिल का?
जी जी।
आज से पंद्रह साल पहले सूरत इस देश का सबसे गंदा शहर था। आज सूरत जो है इस देश का सबसे स्वच्छ शहर है। आज से पंद्रह साल पहले सूरत में उतना रोजगार नहीं था, आज सूरत शहर ने पचास लाख लोगों को रोजगार दिया है। एक सांसद ठान लिया तो सूरत को जो है पूरा दुनिया में चमका दिया, जो पूरे दुनिया में सबसे गंदा शहर में से एक था सूरत। हम उस सी आर पाटिल से सीखे हैं। जब सी आर पाटिल अपने दम पे पच्चीस लाख लोगों को रोजगार सूरत में दे सकते हैं तो मनीष वो एक लाख लोगों को रोजगार जो है ना बेतिया और रक्सौल के क्षेत्र के लोगों को दे सकता है। पहला चीज। दूसरा हमने सीखा narendra modi से, छह, दस साल पहले जो है बनारस की स्थिति क्या थी आप बताइए। कहीं भी हत्या, कहीं भी मारपीट, कहीं भी रंगदारी, कहीं भी डकैती कुछ भी हो जाता था। दस साल पहले जब मोदी जी बनारस आए थे और कहे थे कि इसको चमका दूंगा, तो लोग कहते थे पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। और दस साल के अंदर narendra modi जी ने पूरे बनारस को चमका दिया। bihar में मंदिरों का शहर जो है ना, वो बेतिया को बोला जाता है, जहां से मैं चुनाव लड़ रहा हूं। और मैं वादा करता हूं कि बनारस के जैसे बेतिया को विकसित करूंगा। और अंतर्राष्ट्रीय शहर है बीरगंज, जो आर्थिक राजधानी है नेपाल का, वो रक्सौल से एक किलोमीटर की दूरी पे बॉर्डर के उस साइड है। अगर रक्सौल को चमका दिया जाए, बेतिया को चमका दिया जाए, तो प्रत्यक्ष रूप से पांच से दस लाख लोगों को रोजगार मिलेगा। और एक लाख लोगों को रोजगार देने की बात कर रहा हूं मैं, क्या मैं नहीं दे पाऊंगा? ढाई करोड़, हर पांच साढ़े पांच में से एक आदमी bihar का जो है दूसरे राज्यों में जाके मजदूरी करता है, पढ़ने लिखने इलाज कराने के लिए नहीं। हर साढ़े पांच में से एक आदमी, ढाई करोड़ लोग, ये आंकड़ा सरकार का है, जाके bihar से बाहर जो है मजदूरी करते हैं। और ढाई करोड़ लोग कम से कम एक लाख फैक्ट्री को चलाते हैं। अडानी को भी सस्ता मजदूर चाहिए, अंबानी को भी चाहिए, पतंजलि को भी चाहिए, टाटा को भी चाहिए, बिरला को भी चाहिए। और इस चक्कर में bihar के लोग जो है होली और दीपावली के समय में बोरे की तरह ट्रेन में भर भर के जाते हैं और आते हैं। और कोरोना जब शुरू हुआ तो लात मार के बिहारियों को निकाल दिया गया, और कोरोना खत्म हुआ तो एयर कंडीशन बस जो है bihar में भेजा गया मजदूरों को बुलाने के लिए, और फ्लाइट से मजदूरों को बुलाया गया। मैं अगर एक पश्चिमी चंपारण में एक लाख लोगों को रोजगार दे दिया ना, तो पूरे bihar के सांसदों के ऊपर इतना प्रेशर बनेगा कि रोजगार देना है, देना है, देना है। पिछले बीस साल में, चाहे वो दस साल मनमोहन सिंह हो या narendra modi जी हो, दस साल, बीस साल में एक मीटिंग bihar के विकास पे नहीं हुआ है। अगर हुआ है तो आप अपने चैनल पे दिखाइए कि कब हुआ है, हम लोगों को नहीं याद है। इसी चैनल पे, इसी बड़े बोर्ड पे दिखाइए कि bihar के विकास का जो है मीटिंग पिछले बीस साल में एक बार भी काहे नहीं हुआ। इस देश का हर एक बिजनेसमैन वो चाहता है कि हमें सस्ता मजदूर चाहिए, और वो सस्ता मजदूर उसको bihar से मिलता है, इसलिए ये लोग bihar का विनाश करते हैं। गुजरात में हम देखे हैं मोदी जी का रैली, आप लोग भी देखे होंगे, ईमानदारी से कसम से कहिएगा, पांच हजार लोग आते हैं मोदी जी के रैली में, और उन पांच हजार लोगों में से चार हजार बिहारी भी गुजरात में रहते हैं, वहीं चार हजार भीड़ लगाते हैं। गुजराती कहां देखने आता है लोग? गुजराती तो अपना बिजनेस करता है, कंपनी में बैठा रहता है। और मोदी जी, वहीं मोदी जी जब bihar में आते हैं गुजरात से ढाई हजार किलोमीटर, तो एक लाख लोग जाता है उनका भाषण सुनने मोदी जी का। अब बताइए मोदी जी को ज्यादा प्यार कौन देता है? फिर मोदी जी अपना जो है खजाना जो है bihar की तरफ काहे नहीं खोलते? ये सच है।
क्यों नहीं खोलते बताइए?
इस, अरे bihar का नेता बोलता नहीं है सब, बोलता नहीं है सब। ये कड़वा सच है, इसको कोई एक्सेप्ट नहीं करता है और कोई मीडिया इसको दिखाना नहीं चाहता है। मैं तो धन्यवाद देना चाहता हूं आपको कि ये कड़वा सच जो है आप लोग दिखा रहे हैं। एक, एक एग्जैक्ट मैं बात बता रहा हूं, अगर bihar में सबसे कमजोर जनाधार किसी पार्टी का है तो नीतीश कुमार और उनकी पार्टी जदयू का है।
हाँ।
सबसे कमजोर जना सब, अब वहीं इधर उधर इधर उधर वहीं बस।
फिर भी फिर भी इतने सालों से सीएम है।
और भाजपा का सहारा, भाजपा का सहारा। एगो बात बताएं हम आपको, एक्सेप्ट कीजिएगा, भाजपा मेन रूप से जो है ना बिहार में सरकार नहीं बनाना चाहता है। Front से बिहार में सरकार भाजपा नहीं बनाना चाहता।
क्यों नहीं बनाना चाहते?
भाजपा बिहार से ज़्यादा कमज़ोर जो है यूपी में था।
हम्म।
यूपी में भाजपा जो है 2017 में जाके सरकार बनाया। कब बनाया? 2000 2017 में।
सत्रह।
और गठबंधन का सरकार भाजपा का 2005 में बिहार में बन चुका था।
हम्म।
कब बन चुका था?
पांच में।
2005 में। टोटल 12 साल पहले।
हम्म।
आप लोग पॉलिटिक्स पे ज़्यादा स्टडी किए हैं, बताइए फिर भी भाजपा ने बिहार में डायरेक्ट अपना सरकार क्यों नहीं बनाया? जानते हैं आप?
जी बताइए।
कहा है कि जब भी ब- बिहार के बर्बादी की बात आएगी ना तो तेजस्वी पे, लालू पे और नीतीश पे तीर उठेगा, bjp पे नहीं उठेगा। और bjp भी, bjp के नेता भी बिहार का विकास नहीं करना चाहते हैं। ये बात सत्य है और ये अटल सत्य है और ये कड़वा है। नहीं तो भाजपा जो है ना 2010 में अपना सरकार बिहार में बना चुका होता, क्योंकि उनको चाहिए मजदूर, उनको चाहिए लेबर, उनको चाहिए फैक्ट्री चलाने वाले लोग सस्ते दामों पे, इसलिए। और कभी भी कोई भी नेता जो है ना ये बात ऑन कैमरा जो है आपको नहीं बताएगा।